हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel platform of study पे। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जीके, जीएस और सीए यानी करंट अफेयर के टॉप 40 क्वेश्चन आज हम करेंगे। और दिन हम 30 क्वेश्चन करते थे, आज हम टॉप 40 क्वेश्चन करेंगे क्योंकि एग्जाम अब सर पे एकदम आ गया है। तो मैं सोच रहा हूँ ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन आपको करा दूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षाओं में रिपीट होते रहते हैं और आगामी भी इनके पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो इन सवालों को याद कर लीजिएगा, जो आते हैं अच्छी बात है, जो नहीं आते होंगे उनको याद कर लीजिएगा। और वीडियो के एंड में अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि आपने 40 में से कितने नंबर लाए हैं। मैंने जो टारगेट रखा है इस वीडियो में 40 में से 35 नंबर आने का। अगर आपके 35 नंबर आ रहे हैं तो आपकी तैयारी वेल एंड गुड है, बहुत अच्छी तैयारी है। अगर 35 से कम आ रहे हैं तो थोड़ा सोचना पड़ेगा आपको अपने बारे में, ठीक है। और एक न्यूज़ आपको और देनी है कि आपका ट्वेंटी फर्स्ट को तो पेपर हो जाएगा टीयर वन का, उसके बाद मैं ट्वेंटी सेकंड से टीयर टू की तैयारी चालू कराऊंगा, जिसमें और एडवांस लेवल का मैं क्वेश्चन आपको कराऊंगा, मैथ वगैरह में थोड़ा अपर लेवल क्वेश्चन कराऊंगा। तो जिन लोगों को लगेगा हम टीयर वन क्वालिफाई कर सकते हैं तो टीयर टू की तैयारी में अभी से लग जाइएगा। मैंने आपको बता ही दिया है कि ये बार्क वाले फटाफट एग्जाम प्रोसेस को पूरा करते हैं। और दूसरा, और D R D O M T S जो कि कोरोना से पहले फॉर्म भरे गए थे, कोरोना चक्कर में एग्जाम नहीं हो पाया है, उसका एग्जाम भी होने ही वाला है, शायद जल्दी उसका एग्जाम होगा, तो उसका भी मैं क्रैश कोर्स कराने वाला हूँ अपने वीडियो पे, अपने वीडियो सॉरी अपने चैनल पे, तो उसकी वीडियो रेगुलर आपको मिलेंगी। तो जो लोग, जिन लोगों ने D R D O M T S का फॉर्म भरा होगा तो वो लोग भी वीडियो का मेरे फॉलोअप लेते रहिएगा और अपनी तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करिएगा, ठीक है। तो ये दो न्यूज़ आपको देनी थी। और जो लोग घूमते घामते फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आ गए हैं, ठीक है, तो अगर आपको चीज़ अच्छी लगे, कंटेंट अच्छा लगे तो मेरे से सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर नहीं अच्छा लगे तो सब्सक्राइब बिल्कुल मत कीजिएगा, मैं कोई इसलिए फोर्स नहीं करता हूँ कभी किसी को, ठीक है। और मेरा टेलीग्राम चैनल यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ भी मैं जीके क्वेश्चन डेली पोस्ट कर रहा हूँ, जो मैं यहाँ वीडियो भी नहीं पढ़ा पा रहा हूँ वहाँ भी जीके क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ ऑलरेडी। टेलीग्राम पे भी आज मैंने वीडियो दिया, आपका पोस्ट करा है जीके क्वेश्चन, तो टेलीग्राम चैनल जरूर यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है मैं टेलीग्राम चैनल पर दे देता हूँ, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए आज की वीडियो का हम शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। तो फ्रेंड पहला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को डैश के विरोध में छोड़ दिया। तो मैंने अभी आज जब जनवरी करंट अफेयर आपको पढ़ाया था तो उसमें क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था कि ब्रिटेन ने, ब्रिटेन का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार नाइटहुड इस बार किसको दिया गया है, तो उसका आंसर था लुइस हैमिल्टन। अब आप समझ गए होंगे कि नाइटहुड की उपाधि कितनी बड़ी उपाधि हुआ करती थी और ये रविंद्रनाथ टैगोर जी को दी गई थी, ठीक है ना, लेकिन उन्होंने वापस करी थी, वो भी मैंने आपको बताया था क्यों वापस करी थी। जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, तो उसके विरोध में इन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि अंग्रेजों को वापस कर दी थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जलियांवाला बाग नरसंहार। ये रहा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल समझ लीजिए। और आपको पता है ये कब हुआ था, तेरह अप्रैल 1990 को जनरल डायर ने गोली चलवा दी थी, ठीक है, ये सबको पता ही होगा आपको। अगला सवाल है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल डैश राज्य में है। तो गोदावरी नदी, इसको बूढ़ी गंगा के रूप में भी जाना जाता है और दक्षिण की गंगा के नाम से कावेरी नदी को जाना जाता है। इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए आप लोग, इसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है लोगों को, ठीक है। तो इसका जो उद्गम स्थल है, जो सोर्स है इसका जहाँ से निकलती है, वो है आपका महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। तो सबसे बड़ी मीठे पानी झील जो है भारत में वो है आपकी वुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। और सबसे बड़े खारे पानी की झील कौन सी, ये क्वेश्चन भी आता है, तो वो है आपकी चिल्का झील, जो कि उड़ीसा में पाई जाती है, उसको लेगुन झील भी बोला जाता है, ठीक है ना। अगला सवाल है, भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफी हद तक डैश के संविधान द्वारा प्रभावित है। तो मैंने आपको बताया था हमारा भारतीय संविधान है, इसमें बहुत सारे अदर देशों के सोर्सेस भी लिए गए हैं, इसमें स्रोत से हमारा संविधान बनाया गया। तो हमारा संविधान सब बहुत सारे कंट्री का संविधान से कुछ ना कुछ हमने लिया है जो वहाँ की अच्छाइयाँ थी। तो ये जो कानून बनाने की प्रक्रिया मैंने कल आपको बताया था, ये हमने कहाँ से लिया है, हमने अमेरिका के संविधान से लिया है। तो राइट आंसर होगा अमेरिका, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। अगला सवाल है, और अमेरिका से हमने एक चीज़ और लिया है जो मौलिक अधिकार है हमारे, ठीक है, फंडामेंटल। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार जो आरटीआई अधिनियम वर्ष डैश में भारत की संसद द्वारा अधिनियमित किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, काफी एग्जाम में आता है। तो शिक्षा का अधिकार जो है ये जो अधिनियमित किया गया था, ये किया गया था संसद 2009 में, 2009, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय ने डैश में एक खगोलीय वेधशाला स्थापित की थी। तो इन्होंने कहाँ बनाई थी? इन्होंने बनाई थी उज्जैन में, ऑप्शन नंबर। और उज्जैन से क्वेश्चन और आता है कि ये किस रिवर के बैंक पर है, यानी किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये आंसर होगा इसका क्षिप्रा नदी, ठीक है ना। ये क्वेश्चन काफी एग्जाम में आता है ऑलरेडी, जब मैंने भी एसएससी एग्जाम दिया था उसमें मेरे में भी एक बार क्वेश्चन आया था सीजीएल के एग्जाम में ये, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे कर्क रेखा नहीं गुजरती है, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लाइन किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कितने राज्यों से होकर गुजरती है। तो टोटल ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें राजस्थान भी है, त्रिपुरा भी है, मिजोरम भी, लेकिन उत्तर प्रदेश उसमें इंक्लूड नहीं है। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ये उत्तर प्रदेश होकर नहीं गुजरती है, ठीक है ना। अगला सवाल है, प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह उत्तर प्रदेश के डैश में स्थित है। तो जो शेख सलीम चिश्ती हैं, इनकी जो दरगाह है उत्तर प्रदेश से कहाँ पे स्थित है? फतेहपुर सीकरी में, ऑप्शन नंबर डी। और फतेहपुर सीकरी को किसने बसाया था? तो अकबर ने बसाया था, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। और अकबर का मकबरा कहाँ पर है? तो वो सिकंदराबाद में है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट रिपीटेड सवाल। तो जो मनुष्य में जो पित्त का उत्पादन है ये क्या करता है? हमारे भोजन को क्षारीय करता है। जब हमारे पेट में हम भोजन खाते हैं तो क्या होता है, एचसीएल से वो क्या होता है, अम्लीय हो जाता है आमाशय में, उसके बाद पित्त के द्वारा उसको क्षारीय किया जाता है ताकि वो आसानी से पच सके, ठीक है ना। तो पित्त का उत्पादन जो होता है ये लीवर में होता है। राइट आंसर होगा हमारा लीवर, यानी जिगर या सी बोल लो, इसको लीवर ही बोलते हैं, मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ लीवर, ठीक है ना। अगला सवाल है, भारत की संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स जो संघ शक्ति समिति थी इसके जो अध्यक्ष थे वो थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में जानते होंगे, ये पहले भारत के राष्ट्रपति भी थे, ठीक है ना, और ये बिहार से बिलोंग करते थे। अगला सवाल है, पाकिस्तान नाम सबसे पहले द्वारा गढ़ा गया था। तो पाकिस्तान जो नाम है ये गढ़ा गया था किसके द्वारा? चौधरी रहमत अली के द्वारा। जिन्ना लगा, इस क्वेश्चन का आंसर देखता हूँ मैक्सिमम लोग जिन्ना बताते हैं आज भी, इसका आंसर जिन्ना कभी नहीं है, इसका आंसर है चौधरी रहमत अली। इसने पाकिस्तान नाम गढ़ा था, कॉइन किया था, पाकिस्तान को कॉइन किया था, ठीक है ना। अगला सवाल है, भारत में ब्रिटिश शासन का बड़े पैमाने पर विस्तार सहायक संधियों के माध्यम से हुआ। सहायक संधि बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना, डॉक्ट्राइन ऑफ लाप्लास जो गवर्नर जनरल डैश के शासनकाल में शुरू की गई थी। तो सिंपल आपसे पूछा गया जो सहायक संधि थी ये किसके द्वारा शुरू की गई थी, तो ये मैंने आपको बताया भी था इससे पहले दो दिन पहले वीडियो में क्वेश्चन भी बताया था, लेकिन मैंने क्वेश्चन आपको ऐसे समझाया था मैंने आपको। तो उसका राइट आंसर है लॉर्ड वेलेजली। सहायक संधि जब भी बात होगी तो आपको लॉर्ड वेलेजली का नाम याद रखना है, ठीक है ना। अगला सवाल है, राष्ट्रीय मानवाधिकार भारत में कब स्थापित हुआ था? तो फ्रेंड जो राष्ट्रीय मानवाधिकार है, नेशनल ह्यूमन राइट्स, ये स्थापित हुआ था भारत में 1993 में, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्न रोगों में से कौन सा रोग फफूंद यानी फंगस के कारण होता है? तो ये आप जानते हैं ये कॉमन बीमारी है, आजकल हो जाती है लोगों को, इसका नाम है दाद, फंगल इन्फेक्शन से होता है ये, दाद इसको बोलते हैं, ठीक है ना। रिंग वॉर्म गोल गोल टाइप का होता है, खुजली मैक्सिमम गर्मियों में ज़्यादा होता है लोगों को ये, ठीक है ना। अगला सवाल है, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो फ्रेंड जो विटामिन बी सेवन है, बी कॉम्प्लेक्स के सारे आपको पता होना चाहिए। तो उसमें विटामिन बी सेवन का जो रासायनिक नाम है ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, वो उसका है बायोटीन, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगला सवाल है, उस ब्रिटिश गवर्नर जनरल का नाम बताया जिन्होंने भारत में रेलवे का शुभारंभ किया था। तो रेलवे का जो शुभारंभ किया गया था ये लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी। और लॉर्ड डलहौजी ने काफ़ी काम किए थे हमारे भारत में, ठीक है ना। और जो पहली ट्रेन चली थी वो कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो बॉम्बे से ठाणे के बीच में चली थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला सवाल है, किस पड़ोसी देश को land of the thunder dragon कहा जाता है? तो यानी बिजलियों का ये टाइप का वो है, यहाँ बिजली वगैरह काफ़ी गिरती रहती है देश में, तो इसको बोलते हैं, ये जो देश है वो है हमारा भूटान, ऑप्शन नंबर डी। और उसकी राजधानी क्या है? थिम्पू। और यहाँ की मुद्रा क्या है? नुगलट्रम, ठीक है ना। अगला सवाल है, महात्मा गांधी के प्रिय भजनों में से एक वैष्णव जनतो के रचयिता कौन है? तो वैष्णव जनतो के जो रचयिता हैं वो है नरसिंह मेहता, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, किसे मगध की राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित की? तो मगध की जो राजधानी राजगृह थी वो पाटलिपुत्र स्थानांतरित कर दी थी। पाटलिपुत्र जिसको वर्तमान में पटना के नाम से हम जानते हैं, जो बिहार की राजधानी है, उसका पुराना नाम है पाटलिपुत्र। जो स्थानांतरण किया था, ट्रांसफर, ये किया था आपके किसने? आजात शत्रु ने, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, भारत और श्रीलंका को कौन सा जल डमरू मध्य खाड़ी अलग करता है, यानी कौन सा स्टेट अलग करता है? तो ये आपको मैं कितने मैंने बताया है, भारत और श्रीलंका को कौन सा अलग करता है, वो करता है पाक स्टेट, यानी पाक जल डमरू मध्य, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, सोलह सौ बासठ में पुर्तगाल के राजा ने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को कौन सा भारतीय तटीय शहर दहेज के तौर पर उपहार में दिया था? तो जो पुर्तगाल के राजा थे, इन्होंने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को जब बेटी शादी हुई तो उन्होंने एक दहेज में दे दिया था एक शहर को, उसका नाम आज हम जानते हैं बम्बई के नाम से। तो राइट आंसर होगा बम्बई, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, किस भारतीय दार्शनिक विचारक को 1893 में शिकागो में आयोजित विश्व धर्म संसद में अपने संबोधन के लिए याद किया जाता है? तो सब जानते हैं कि शिकागो में विश्व हिंदू सम्मेलन हुआ था जब 1893 में, और बहुत ही मेमोरेबल उन्होंने भाषण दिया था, स्पीच दिया था, जो आज भी यूट्यूब पर आप सुन सकते हैं उसको। वो किसके द्वारा दिया गया था? श्री स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। तो राइट आंसर होगा हमारा Swami Vivekananda ji, option number B. और इन्हीं के जन्म दिवस को 12 जनवरी को हम राष्ट्रीय युवा दिवस भी हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है ना। अगला सवाल है, 1975 में आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, समझ लीजिए। तो 1975 में आपातकाल लगाया गया था, ये सब जानते हैं। प्रधानमंत्री कौन थे उस समय? इंदिरा गांधी थी। लेकिन ने पूछा प्रेसिडेंट कौन थे उस समय, तो प्रेसिडेंट उस समय जो थे वो थे Fakhruddin Ali Ahmed, option number D, ठीक है ना। अगला सवाल है, वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू डब्ल्यू जो आप लिखते हैं कि आविष्कारक कौन है? ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है एग्जाम में। तो वर्ल्ड वाइड वेब के जो आविष्कारक हैं वो हैं आपके Tim Berners Lee, option number D. अगला सवाल है, अपनी कृति पृथ्वीराज रासो में पृथ्वीराज चौहान के वीरतापूर्ण कार्यों का उल्लेख किसने किया है? तो पृथ्वीराज रासो ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है चंद बरदाई के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्न में से किस संरचना को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अविभाजित भारतीय सेना के सैनिकों की युद्ध स्मृति बनाया गया? तो आप जानते हैं जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो भारत से भी सेना बहुत सारी गई थी और बहुत सारे शहीद हो गए थे वहां पे, तो उन्हीं की याद में इसको बनाया गया था। इसको आज हम जानते हैं इंडिया गेट के नाम से, जो कि दिल्ली में है, ऑप्शन नंबर बी। और गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? ये मुंबई में है। तो ये कंफ्यूजन हो जाती है लोगों को। तो गेटवे ऑफ इंडिया ये मुंबई में है और इंडिया गेट जो है वो दिल्ली में। आप में से बहुत लोग इंडिया गेट घूमे भी होंगे, ठीक है ना। अगला सवाल है, आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण द्वारा करवाया गया। तो फ्रेंड्स आगरा की जो मोती मस्जिद थी उसका निर्माण किसने करवाया था? जिसने ताजमहल को बनवाया था। कौन? शाहजहां, ऑप्शन नंबर बी। और शाहजहां ने ही दिल्ली में लाल किला का निर्माण भी करवाया था, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला सवाल है, निम्न में से कोशिकाओं का कौन सा भाग पशु कोशिकाओं में नहीं होता? ये कल ही मैंने आपको समझाया था, साइंस का मैंने आपको लेक्चर दिया था परसों, उसमें समझाया था मैंने अच्छे से कि हम में और पेड़ पौधे में एक ही अंतर है, बाकी सब कुछ सेम है। क्या अंतर है? उनमें सेल वॉल होता है, हमें सेल वॉल नहीं होता है। Cell wall presents in, cell wall not present in human body, ठीक है ना। तो हम लोगों में कोशिका भित्ति नहीं होती, यही एक डिफरेंस है मेजर। तो यही सवाल पूछा गया, ऑप्शन नंबर सी।
निम्न में से कौन सी मृदा यानी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है? बहुत अच्छा सवाल है, काफ़ी आता है एग्जाम में ये, और इजी सवाल भी है। तो जो मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है, आप महाराष्ट्र में देने जा रहे हैं, महाराष्ट्र में कपास काफ़ी होता है वहाँ पे, ठीक है ना, तो वो होती है काली मिट्टी। और काली मिट्टी को एक मिट्टी, इसका एक दूसरा नाम और वही पूछा जाता है एग्जाम में, उसको बोला जाता है रेगुड़ मिट्टी, जो बहुत लोग जानते भी होंगे, रेगुड़, काली मिट्टी को ही रेगुड़ मिट्टी भी कहा जाता है, ठीक है ना। ये सवाल भी आया हुआ है एग्जाम में। अगला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। तो सबसे ज़्यादा जो बॉक्साइट उत्पादक होता है वो होता है हमारा उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर ए। और बॉक्साइट जानते हैं ना किसका और है, ये एल्यूमिनियम का और है, ये भी आपको पता होना चाहिए, मेन और है समझ लीजिए एल्यूमिनियम का, तो ये एल्यूमिनियम, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस प्रकार का कोयला उच्चतम गुणवत्ता का होता है? तो सबसे अच्छा कोयला वही होगा जिसमें सबसे ज़्यादा कार्बन होगा, ठीक है ना, तो धुआं कम से कम देगा। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा एंथ्रेसाइट, ऑप्शन नंबर डी। ये सबसे अच्छा कोयला माना जाता है। और सबसे बेकार कोयला वो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ये सबसे बेकार कोयला होता है, बेकार, इसमें नमी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना। अगला सवाल है, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रतिवर्ष को मनाया जाता है। तो सब जानते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, ये हर साल सात अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा विकल्प निष्क्रिय गैस नहीं है? तो आप सब जानते हैं समूह एट जो ग्रुप एटीन के तत्व हैं वो सब हमारे क्या हैं, निष्क्रिय तत्व के कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि वो नॉन रिएक्टिव होते हैं, उनका जो लास्ट सेल होता है उसमें एट इलेक्ट्रॉन पूरे होते हैं, इसलिए वो रिएक्शन नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो क्रिप्टॉन हो गया, आर्गन हो गया, जीनॉन हो गया, ये तो हमारे ग्रुप एटीन के मेंबर लिए जो क्लोरीन है ये तो एक हेलोजन है, ये क्या है, एक हेलोजन है, और किससे बिलोंग करती है ये ग्रुप नंबर सेवनटीन से बिलोंग करती है, ठीक है। और ये तो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं ये तो, तो राइट आंसर होगा हमारा क्लोरीन, ठीक है ना। अगला सवाल है, भारतीय संविधान के भाग चार में का विवरण प्रस्तुत है। तो कितने भाग है हमारे संविधान शेड्यूल में, कल ही पढ़ाया था, टोटल बारह शेड्यूल हैं, जिसमें जो चौथा शेड्यूल है ये बताता है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी यानी DPSP, directive principles of state policy, ठीक है ना। अगला सवाल है, प्रकाश वर्ष किसका मापन करता है? तो प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी का मापन करता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है। तो हिंद स्वराज जो बुक है ये लिखी गई है मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। अगला सवाल है, मौर्य राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? तो मौर्य राजवंश जिसकी स्थापना करी थी चंद्रगुप्त मौर्य ने, और जो उसका अंतिम शासक था वो था बृहद्रथ, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। और अशोक का नाम जानते ही हैं, कलिंग वार में का नाम आता है जो कि दो सौ इकसठ बीसी में हुआ था। दूसरा सांची के स्तूप का निर्माण अशोक नहीं करवाया था, ये भी आपको बताना चाहिए। और जो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करवाया था वो अशोक नहीं करवाया था, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन से मानव रोग बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होते हैं? तो फ्रेंड्स खसरा हो गया, ये तो वायरस होता है, पोलियो वायरस होता है, हेपेटाइटिस बी वायरस होता है, लेकिन जो टाइफाइड है ये किससे होता है? ये बैक्टीरिया से होता है। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी टाइफाइड, जो कि आप दूषित पानी वगैरह अगर पी लेते हैं या दूषित खाना खा लेते हैं तो उसकी वजह से टाइफाइड हो जाता है। इसको नाम है जो बैक्टीरिया का वो होता है साल्मोना टाइफी, ठीक है ना। अगला सवाल है, और ये इस वीडियो का सेकंड लास्ट सवाल है, विश्व हिंदी दिवस को मनाया जाता है। तो फ्रेंड विश्व हिंदी दिवस का मनाया जाता है हर साल दस जनवरी को, ऑप्शन नंबर है। और ठीक इससे एक दिन पहले नौ जनवरी क्या मनाया जाता है? विश्व प्रवासी दिवस, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। प्रवासी दिवस, प्रवासी दिवस को मनाया जाता है कि 9 जनवरी 1915 को ही गांधी जी अफ्रीका से भारत वापस आए थे, तो ये भी आपको रीजन पता होना चाहिए। और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, भारत का पहला साइबर पुलिस स्टेशन डैश में स्थापित किया गया था। तो फ्रेंड जो साइबर पुलिस स्टेशन है, भारत का फर्स्ट साइबर पुलिस स्टेशन, इसकी स्थापना कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में किया गया था। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे टॉप फोर्टी क्वेश्चन जीके जैसे खत्म खत्म होते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक शेयर कीजिएगा, और चैनल पे कंटेंट अच्छा लगा है तो चैनल मेरा सब्सक्राइब कीजिएगा, और मेरा टेलीग्राम चैनल तो यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। मिलते हैं आपसे कल मॉर्निंग में किसी नई वीडियो में, ठीक है। Thank you so much.